ये वर्टिकल बार्स लगा दी मैंने और इनके बीच में लिख दिए एलिमेंट्स, है ना, लिख दिया मान लो x। आई की मैक्सिमम वैल्यू और जे की मैक्सिमम वैल्यू जो है वो बराबर होती है हर डिटर्मिनेंट में, ठीक है ना। आई की वैल्यू वन और टू होंगी तो जे की वैल्यू भी वन और वन ऑर्डर के डिटर्मिनेंट होते हैं, मगर वो बहुत ज्यादा यूजफुल होते ही नहीं। व्हाइट वाले जो हैं प्लस के, गुलाबी वाले माइनस के। x equal to पाई पे जीरो हो रहा है, मगर इसका कतई ये मतलब नहीं है कि x minus pi इसका एक फैक्टर होगा। किसी भी रो या किसी भी कॉलम में दूसरे वाली रोज और कॉलम में दूसरे वाले कॉलम्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। तो प्रॉपर्टीज जो है बिल्कुल एकदम ब्लड है डिटर्मिनेंट chapter का, तो प्रॉपर्टीज एकदम बाय हार्ट आप लोग याद कर लें। डिटर्मिनेंट्स एंड मैट्रिसेस, ये दो चैप्टर्स का एक इंडिपेंडेंट सा गुच्छा है, और डिटर्मिनेंट्स एंड मैट्रिसेस से एक सवाल तो मिनिमम आता है पेपर में, एक सवाल आता है मिनिमम, दो सवाल भी आ जाते हैं, ठीक है। और आजकल तो भाई ज़्यादा भी आ सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा पेपर होने लग गए हैं तो ज़्यादा भी प्रॉब्लम आ जाए, कुछ कह नहीं सकते, ठीक है। जब मैंने पेपर दिया था, आईआईटी का पेपर दिया था, तो मेरे पेपर में मुझे याद आ रहा है 36 या 37 मार्क्स की मैट्रिसेस आई थी। 37 मार्क्स का एक ही chapter आया था मैट्रिसेस, और मैंने जब पेपर दिया था तो कट ऑफ गया था 23 मार्क्स। तो जो स्टूडेंट पूरी मैट्रिसेस भी ठीक करके आ गया, एक ही chapter जिसको आता था, ऑब्वियसली उसमें थोड़ा थोड़ा बाकी chapter का भी यूज हो रहा था, मगर मेनली मैट्रिसेस का यूज हो रहा था, है ना। तो मैट्रिसेस 36 मार्क्स का था, 37 या 36 मार्क्स का था, और कट ऑफ गया था 23 बस। तो मतलब मैट्रिसेस भी अगर जो करके आ गया था तो अच्छे नंबर आए थे उसके, मतलब अच्छे क्या सिलेक्शन ही हो गया था। तो आईआईटी का कोई पैटर्न नहीं होता, उनका मन करे तो क्या पता दो तीन chapter से ही पेपर भर दें। जेईई मेंस का पैटर्न होता है, है ना। आईआईटी बोले तो आईआईटी का मतलब है जेईई एडवांस्ड, ठीक है ना। तो जेईई एडवांस्ड के पेपर में डिटर्मिनेंट और मैट्रिसेस के आप लगा लो मिनिमम तीन एक सवाल मिलते हैं। आगे का कोई कैलकुलेशन है, चार आ सकते हैं, पांच आ सकते हैं, छह आ सकते हैं, सात आ सकते हैं, कुछ नहीं कह सकते अपन, ठीक है। जेईई मेंस की बता, बता दूं मैं आपको, आप एवरेज मिनिमम दो मान लो, दो मान लो, है ना, एक डिटर्मिनेंट से और एक मैट्रिसेस से, ऐसा करके। कई बार दोनों मैट्रिसेस से भी पूछे जा सकते हैं, डिटर्मिनेंट का हल्का यूज होता है, मैट्रिसेस से ज्यादा पूछे जाते हैं एज कंपेयर टू डिटर्मिनेंट, क्योंकि डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल मैट्रिसेस में करवा लिया जाता है। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? तो बड़ा सिंपल chapter है, ब्यूटीफुल सा chapter है डिटर्मिनेंट्स। करते हैं शुरू, है ना। आप सुनते जाना कहानी को, लिखने के लिए समय दे दूंगा आपको मैं।
डिटर्मिनेंट जो है मैथमेटिक्स के इतिहास में बहुत पुराना chapter रहा है, है ना। जैसे गांव में कुछ मकान बहुत पुराने होते हैं ना, हवेलियां, तो मैथ्स में भी कुछ हवेलियां हैं, बहुत पुराने chapter, तो determinants उनमें से रहा है। और determinants ने बड़ी-बड़ी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया है। जैसे आप लोगों को लगता होगा कि यार ये दो डंडे क्या ही कर लेते होंगे जीवन में, है ना, ये लगा दो, है ना, ऐसी फील आती होगी कि क्या ही कर लेते होंगे ये, five into two ten minus four into two eight, answer आ गया टू, है ना। आप बस इतना ही सोचते होगे, लेकिन ये दो डंडे बहुत कुछ कर लेते हैं, है ना। प्रोग्रामिंग में लीनियर इक्वेशंस को सोल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और लीनियर इक्वेशन सोल्व करने के लिए डिटर्मिनेंट बहुत मददगार है। जब आ जाए आपके पास 50 वेरिएबल की 50 लीनियर इक्वेशन आ जाती हैं, या फॉर एग्जांपल 4 वेरिएबल की 4 लीनियर इक्वेशन आ जाए, तो कैसे करोगे सॉल्व? डिटर्मिनेंट से सॉल्व करना बड़ा फास्ट है, समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? तो डिटर्मिनेंट के बड़े सारे इस्तेमाल हैं, डिटर्मिनेंट और मैट्रिसेस के बहुत सारे इस्तेमाल हैं, और मैट्रिसेस तो नए जमाने का chapter है, तो इसलिए मैट्रिसेस से बहुत सवाल पूछे भी जाते हैं। पहले जब जेई हुआ करते थे तो मैट्रिसेस से उतने क्वेश्चन नहीं आया करते थे, मगर आजकल प्रोग्रामिंग में खूब मैट्रिसेस का इस्तेमाल होता है और भी काफी जगहों पे मैट्रिसेस का इस्तेमाल होता है। तो matrices and determinants nowadays are very very important chapter. हालांकि डिटर्मिनेंट काफी पुराना chapter है, मैट्रिक्स में तो बहुत सारी बातें अभी नई भी हैं, तो दोनों का जो कॉम्बिनेशन है ये बड़ा शानदार बनता है, determinants एंड मैट्रिसेस, ठीक है। तो भाई वर्टिकल बार्स होते हैं दो, ठीक है, ये वर्टिकल बार्स लगा दी मैंने और इनके बीच में लिख दिए एलिमेंट्स, है ना, लिख दिया मान लो एक्स टू फाइव थ्री, तो ये हो गया टू बाय टू का डिटर्मिनेंट, ठीक है ना। ऐसे करके थ्री बाय थ्री का डिटर्मिनेंट हो गया, three four five alpha beta gamma one two three ऐसा लिख दिया। This is three by three का डिटर्मिनेंट, ठीक है। मैंने पहले ही बता चुका हूं आपको कि जो वर्टिकल बार्स हैं, अगर ये एक रियल नंबर पे लगाओगे तो इसका मतलब होता है मॉडुलस है ये। अगर आप एक सेट के ऊपर लगाओगे, सेट एस के ऊपर लगाओगे, तो इसका मतलब है कार्डिनल नंबर है, कार्डिनल नंबर। अगर आप एक कॉम्प्लेक्स नंबर के ऊपर लगाओगे तो इसका मतलब ये मॉडुलस ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर है, बोले तो डिस्टेंस बताता है कॉम्प्लेक्स नंबर का ओरिजिन से। मगर इस तरीके से आप ये जो स्क्वायर अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स है, देखिए आप स्क्वायर अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स है, इन पे अगर डिटरमिन ये वर्टिकल बार्स लगाओगे तो इसका मतलब होता है डिटर्मिनेंट, ठीक है ना। तो वर्टिकल बार्स का बड़ा ही महत्व है मैथमेटिक्स के अंदर, ठीक है।
यहाँ पे देखिए आप, ये है हमारी रो नंबर वन, ये है रो नंबर टू, है ना। Row number one, row number one को ऐसा भी बोल देते हैं आई नंबर वन। ये है row number two, row number two को बोल देते हैं आई नंबर टू। ये है कॉलम नंबर वन, कॉलम को बोल देते हैं जे, जे इक्वल टू वन। ये column number two, J equal to two, है ना, है ना। कॉलम्स जो हैं, कॉलम्स को जे से रिप्रेजेंट किया जाता है और जो रोज हैं उनको आई से रिप्रेजेंट किया जाता है। आपको ये बात नोटिस करनी है कि आई की मैक्सिमम वैल्यू और जे की मैक्सिमम वैल्यू जो है वो बराबर होती है हर डिटर्मिनेंट में, ठीक है ना। आई की वैल्यू वन और टू होंगी तो जे की वैल्यू भी वन और टू होंगी। नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम जो है वो डिटर्मिनेंट में बराबर मिलते हैं, ठीक है ना। बेसिक बेसिक बातें हैं मगर, है ना। Number of rows and number of columns जो हैं वो मिलते हैं बराबर। यहाँ पे बात करें तो देखिए ये रो नंबर वन है, इसको बोलेंगे आई नंबर वन है। ये रो नंबर टू है, इसको बोलेंगे आई नंबर टू है। ये रो नंबर थ्री है, आई नंबर थ्री है। ये column number one, J number one, J number two, this is J number three, है ना। तो यहाँ पे देखो नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम बराबर हैं, बिल्कुल बराबर हैं जी। ऑर्डर ऑफ डिटर्मिनेंट क्या चीज होती है जी? Order of determinant, order of determinant, order of determinant इस वाले केस में अगर आप देखोगे तो डिटर्मिनेंट का ऑर्डर है टू, है ना। जितनी टोटल रो या फिर टोटल कॉलम होते हैं उसको बोलते हैं order of determinant. This is very important quantity. यहां पे ऑर्डर ऑफ डिटर्मिनेंट जो है वो है थ्री। ऑर्डर ऑफ डिटर्मिनेंट यहां थ्री है। एक सवाल जहन में उठता है कि क्या एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट भी होते हैं क्या? जी हाँ, एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट भी होते हैं। आप अगर ऐसा लिख दोगे, ये लो डिटर्मिनेंट माइनस फाइव लिख दोगे, एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ऑर्डर की मैट्रिक्स भी तो होती हैं, है ना। मैट्रिक्स देखो, ये लो एक मैट्रिक्स लिख दी मैंने एक ऑर्डर की, तो इस मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट तो मिलना ही है भाई, स्क्वायर मैट्रिक्स है, तो एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट भी होते हैं, मगर उनका कोई खास डिस्कशन करने में अपने को फायदा नहीं मिलता, तो इसलिए एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट का डिस्कशन अपन ने देखा ही नहीं होगा।
बट वैसे बताऊं, यस, वन ऑर्डर के डिटर्मिनेंट होते हैं, मगर वो बहुत ज्यादा यूजफुल होते ही नहीं। बस चीजें हम वो पढ़ते हैं जो काम की हों, यूजफुल चीजें पढ़ते हैं। एक ऑर्डर के determinant are not so useful, तो एक ऑर्डर के डिटर्मिनेंट इसलिए आपने डिस्कशन में देखे भी नहीं होंगे। हमारे सिलेबस में जो डिटर्मिनेंट्स हैं टू एंड थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट्स हैं। फोर ऑर्डर के, फाइव ऑर्डर के, सिक्स ऑर्डर के, हायर ऑर्डर के डिटर्मिनेंट्स होते हैं, हमारे सिलेबस में नहीं है। अगर आप अच्छे कॉलेज में चले जाओगे तो वहां पे पहले ही सेमेस्टर में आपको मैथमेटिक्स वापस पढ़ाया जाएगा, जो भी पढ़ रहे हैं उससे हायर मैथमेटिक्स। उसमें आते हैं एन ऑर्डर के डिटर्मिनेंट्स, वहां पे भी एक चैप्टर वापस आएगा डिटर्मिनेंट्स, तो उसमें बड़े ऑर्डर के डिटर्मिनेंट देखने को मिलेंगे। थ्री ऑर्डर का तो देखने को मिल जाए, मिल जाए आप बस तरस जाओगे उसके लिए कि तीन ऑर्डर का काश मिल जाए हमको। चार पांच छह एन ऑर्डर के डिटर्मिनेंट्स के साथ पूरा खेल होता है, है ना। तो हायर ऑर्डर के डिटर्मिनेंट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, मगर सारी कहानी की जो जड़ है वो टू एंड थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट्स हैं। मैं फिर से रिपीट कर दूं दो बातें। पहली बात, हमारे सिलेबस में टू एंड थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट्स हैं, और दूसरी बात, ये टू एंड थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट पढ़ने के बाद आप कोई भी ऑर्डर का डिटर्मिनेंट पढ़ सकते हो फिर, तो ये बेस है बिल्कुल। अब अगर अपन एक डिटर्मिनेंट लिख लेते हैं तो इसमें कुछ और टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं। जैसे मान लिया ये हो गया <clears throat> ए बी सी। अच्छा, डिटर्मिनेंट में क्या होता है ना, हर एलिमेंट की अपनी एक पोजीशन होती है। पोजीशन का मतलब देखो जरा, ये वाला जो एलिमेंट है ना, ये ये एक लोकेशन होती है। देखो ये लोकेशन का नाम है, I one है, जे वन वन है, तो इसको वन वन लोकेशन बोलते हैं अपन, है ना। गूगल मैप पे जैसे लोकेशन होती है, ये वाली लोकेशन का नाम क्या है, वन टू लोकेशन है, वन टू। इस लोकेशन का नाम है वन थ्री लोकेशन, वन थ्री। इस लोकेशन का नाम है टू वन लोकेशन, इस लोकेशन का नाम है टू टू लोकेशन, इस लोकेशन का नाम है टू थ्री लोकेशन, इस लोकेशन का नाम है थ्री वन लोकेशन, इसका नाम है थ्री टू लोकेशन, इसका नाम है थ्री थ्री लोकेशन, ठीक है ना। तो, तो यही बात मैं यहाँ पे करने जा रहा हूं। इसका नाम है वन वन लोकेशन, तो ये ए वन वन बोल दिया मैंने, ठीक है। अगली लोकेशन का क्या नाम है, है जी, ए वन टू हो गया, और ये ए वन थ्री लोकेशन हो गई। फिर A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three location हो गई। तो ये बन गया हमारा डिटर्मिनेंट। हम अगर बोलें कि इस डिटर्मिनेंट का जनरल एलिमेंट क्या है, तो ए आई जे बोल सकते हैं, है ना। General element of this determinant can be written as general element of this determinant of this determinant can be written as A I J, है ना, वेयर आई जो है अपना, आई जो है अपना और जो जे है अपना वो बिलोंग करते हैं इस वाले सेट में से, 1 2 3 में से। मानते हो ना इस बात को आप? आई और जे जो है वो इस सेट में से बिलोंग करेंगे। आप डालते जाओगे तो अलग-अलग एलिमेंट जो है बनते चले जाएँगे, ठीक है, है ना। डिटर्मिनेंट में ये देखिए आप, इसको बोलते हैं डायगोनल ऑफ द डिटर्मिनेंट, है ना। इसका मैट्रिक्स में काफी इस्तेमाल होता है, लेकिन चलो फिर भी इसको बोलते हैं डायगोनल, और इन एलिमेंट्स को बोलते हैं डायगोनल एलिमेंट्स, और ये जो है इसको बोलते हैं ऑफ डायगोनल, और इन एलिमेंट्स को बोलते हैं ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स, ठीक है जी। तो ये हो गया हमारा आपका डायगोनल, है ना, और इसके जो एलिमेंट्स हो गए वो डायगोनल एलिमेंट्स हो गए। मैं फिर से रिपीट कर दूँ, मैट्रिसेस में इन टर्म्स का ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है, मगर मैंने यहीं बता दी। इसको बोलेंगे ऑफ डायगोनल, ऑफ डायगोनल। ये ऑन ऑफ वाला ऑफ नहीं है, ये कभी सोचो कि ये ऑन डायगोनल है, ये ऑफ डायगोनल है, वो वाली बात नहीं कर रहा, बस नाम रख दिया किसी ने इसका ऑफ डायगोनल, ठीक है। डायगोनल का नाम डायरेक्टली डायगोनल बोल दिया वो भी ठीक है, कुछ लोग इसको प्रिंसिपल डायगोनल भी बोल देते हैं, प्रिंसिपल डायगोनल, है ना, प्रधान diagonal, principal diagonal, main diagonal की बात कर रहे हैं अपन, है ना। कुछ लोग इसको लीडिंग डायगोनल भी बोल देते हैं, डायगोनल बोल दे, लीडिंग डायगोनल बोल दे, प्रिंसिपल डायगोनल बोल दे, समझ जाना इसकी बात हो रही है। ऑफ डायगोनल बोल दे तो समझ जाना अपन इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। जब भी अपने को सब्जी बनानी होती है तो मसाले चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए होता है, तो उसी प्रकार से जब भी कोई chapter अपने को पढ़ना होता है तो पहले उसके बारे में टर्म्स का पढ़ना जरूरी है, इंपॉर्टेंट बातों का पढ़ना जरूरी है। तो इस chapter की शुरुआत से पहले हम वही कर रहे हैं, है ना। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म्स हम सीख रहे हैं, सिंबल्स हम सीख रहे हैं। जब वो समझ में आ जाती हैं तो फिर प्रॉपर्टीज वगैरह समझ में आ जाएँगी और उसके बाद chapter जो है आपका खुल जाएगा, चालू हो जाएगा आगे, ठीक है। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजी पहले अपन डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है ना। अब वापस से इस डिटर्मिनेंट को बना लेता हूं मैं। ये लीजिए A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one. अब कोई बोले कि भाई डिटर्मिनेंट के इस्तेमाल क्या हैं। मैं तो कह रहा हूँ बहुत सारे इस्तेमाल तो आपको पता भी हैं। तीन पॉइंट अगर दे रखे हो कोऑर्डिनेट, अ, प्लेन के ऊपर तो इनसे बनने वाले ट्रायंगल का एरिया नहीं निकालते आप डिटर्मिनेंट से, एक इस्तेमाल हो गया मान लो, ठीक है, करेंगे अपन उनकी चर्चा। क्रॉस प्रोडक्ट आप लोगों ने फिजिक्स में सीखा होगा, डिटर्मिनेंट से ही तो निकलता है, है ना, तो बहुत फिजिक्स में ही इस्तेमाल आ गया बताओ डिटर्मिनेंट का, है ना, बहुत सारे इस्तेमाल हैं। हाँ, तो मैं क्या कह रहा था, ये डिटर्मिनेंट है ना, डिटर्मिनेंट के हर एलिमेंट का एक कोफैक्टर होता है और एक माइनर होता है, है ना। तो इसमें नाइन एलिमेंट्स हैं तो कितने कोफैक्टर होंगे? नाइन कोफैक्टर्स होंगे और नाइन ही माइनर्स होंगे, ठीक है। तो, तो यहाँ पे अपन बात कर लेते हैं कोफैक्टर की और माइनर की। कोफैक्टर, कोफैक्टर होता है एलिमेंट का, कोफैक्टर ऑफ एन एलिमेंट, है ना। एलिमेंट किसका? डिटर्मिनेंट का, of an element of a determinant, है ना। यहाँ पे हर एलिमेंट का एक कोफैक्टर होगा और माइनर जो होगा वो भी, माइनर जो होगा वो भी क्या होगा, हर एलिमेंट का एग्जिस्ट करता है ना, minor of an element of a determinant. तो अपन कोफैक्टर और माइनर ये दो शब्द हैं, दो टर्म्स हैं, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म्स, इनका डिस्कशन करेंगे अभी। सबसे पहले माइनर का करेंगे, फिर करेंगे कोफैक्टर का, ठीक है ना। तो माइनर जो है ना, माइनर, इसको समझना चाहते हो तो सिर्फ दो बातें समझ लीजिए आप, आपका काम हो जाएगा। पहली बात तो यह है कि ए वन वन का माइनर एम वन वन से रिप्रेजेंट किया जाता है, ए वन टू का माइनर एम वन टू से, ए वन थ्री का एम वन थ्री से। तो minor of A I J, minor of A I J is represented by M I J. एक बात तो ये समझनी है, minor of A I J is M I J. और दूसरी बात ये समझनी है कि ये एम आई जे मिलेगा कैसे, ये एम आई जे मिलेगा एम आई जे, है ना। एक एग्जाम्पल से अपन समझ लेते हैं, इसका नाम माइनर क्यों पड़ा ये भी अपने को समझ में आ जाएगा। ए वन वन का जो माइनर है, अगर ए वन वन की ये वाली रो को और ये वाले कॉलम को डिलीट कर दिया जाए तो एक छोटू डिटर्मिनेंट बच गया हमारे पास। आप देखिए बच गया कि नहीं बच गया, माइनर डिटर्मिनेंट बच गया ना, माइनर डिटर्मिनेंट। तो इस माइनर डिटर्मिनेंट को इस एलिमेंट का माइनर बोलते हैं, है ना। So minor is basically the minor determinant that is obtained by deleting the row and column in which this particular element stands.
समझ में आ रही बात? तो ये एलिमेंट जिस रो और जिस कॉलम में है उनको डिलीट करने के बाद जो माइनर डिटर्मिनेंट बचता है वो इस एलिमेंट का माइनर है, है ना। बड़ी सिंपल सी टर्म है। क्यों ये माइनर बनाया गया भाई? बहुत सारे इसके यूज हैं, बहुत सारे इस्तेमाल हैं, इसलिए बनाया गया, ठीक है। So M I J, this is the minor determinant, this is the minor determinant that is obtained by deleting, deleting the row and column in which, in which the element stands। ठीक है जी, तो माइनर अपने को समझ में आ गया है ना। एग्जाम्पल के तौर पे अगर अपन निकालना चाहें, मान लो एम थ्री टू निकालना चाहते, एम थ्री टू, तो चलो एम थ्री टू निकाल लेते हैं। तो एम थ्री टू कितना मिलेगा अपने को? एक डिटर्मिनेंट मिलेगा, छोटू डिटर्मिनेंट मिलेगा। एम थ्री टू निकालना है अपने को, तो ये एलिमेंट जिस रो और जिस कॉलम में उसको डिलीट कर दो, तो डिटर्मिनेंट मिल गया अपने को। देखो A one one, A one three, A two one, A two three, A two one, A two three, ये डिटर्मिनेंट मिल गया। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? तो बहुत ही सिंपल सी बात है भाई। <clears throat> कोफैक्टर क्या होता है? तो कोफैक्टर के बारे में भी दो ही बातें लिख रहा हूं। कोफैक्टर जो है, cofactor of A I J is represented as C I J, ऐसे इसको रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है ना। अगर अपने को ए टू थ्री का कोफैक्टर लिखना है तो सी टू थ्री बोलेंगे उसको, ठीक है। अपने को ए थ्री टू का कोफैक्टर लिखना है तो सी थ्री टू हो जाएगा वो। अब कोफैक्टर होता क्या है? कोफैक्टर जो है ना बेसिकली वो माइनर से ही बनता है। माइनर में और कोफैक्टर में सिर्फ एक निशान का फर्क होता है, मैग्नीट्यूड दोनों का बराबर होता है, है ना। कोफैक्टर माइनर से ही बनता है। माइनर के आगे माइनस वन की पावर आई प्लस जे कर दो आप, माइनर के आगे माइनस वन की पावर आई प्लस जे कर दो, कोफैक्टर बन जाएगा। जैसे ये एम थ्री टू है, अगर आपको सी थ्री टू निकालना होता, सी थ्री टू निकालना होता तो माइनस वन की पावर थ्री प्लस टू कर देते और आगे यही लिख देते यूं का यूं एम थ्री टू, ठीक है। तो आगे यही लिख दिया मैंने, ये लो जी, ठीक है, माइनस वन की power three plus two, three plus two is five, minus one की पावर फाइव is minus one. तो आप देख सकते हैं माइनर में और कोफैक्टर में अगर होता है तो एक निशान का फर्क होता है बस। अगर यहाँ पे इवन नंबर आ जाता तो निशान का फर्क भी नहीं होता, फिर तो फिर तो माइनर और कोफैक्टर क्या हो जाते, बराबर हो जाते भाई। ठीक है, तो कुल मिलाकर के अपने कोई बात समझ में आ गई है, है ना। जितने एलिमेंट होंगे उतने ही माइनर्स होंगे। ठीक है, माइनर कोफैक्टर की अगर बात समझ में आ गई अपने को तो अपन फिर आगे चलते हैं, है ना। डिटर्मिनेंट होता क्या है, रिप्रेजेंटेशन कैसी होती है, एलिमेंट्स वगैरह कैसे उसमें लिखते हैं, स्ट्रक्चर की बात करी अभी अपन ने, है ना, है ना, ये आपको मालूम भी है, बता भी देता हूँ। डिटर्मिनेंट एक्चुअली एक मैथमेटिकल वैल्यू होती है, है ना। डिटर्मिनेंट क्या होती है, एक मैथमेटिकल वैल्यू होती है। अगर मैं बहुत पीछे बात करूँ, हिस्ट्री की बात करूँ, तो मैथमेटिशियन लोग बहुत चतुर होते हैं, है ना। जैसे कि आपने वो देखा है, एक, एक शो आता है मास्टर शेफ, तो उसमें बताते हैं जो खाना है वो स्वादिष्ट भी होना चाहिए, दिखने में भी अच्छा होना चाहिए, है ना। तो मैथ्स में भी वैसा ही होता है। जब अपन कोई भी डेवलपमेंट करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं, तो मैथमेटिशियन ऐसा मानते हैं कि वो कैलकुलेशन होनी भी चाहिए और सुंदर भी दिखनी चाहिए। तो मैथमेटिशियन लोगों ने बहुत सारी टर्म्स को सुंदर बनाने के लिए पहले डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल करना चालू किया था, है ना। मतलब क्या कहना चाह रहा हूं मैं, है ना, उन्होंने कहा कि भाई अगर A D minus B C लिखा है कहीं पे, तो उन्होंने कहा A D minus B C इतना मजेदार नहीं लग रहा दिखने में, उन्होंने ऐसे लिख दिया A B C D, A D minus B C. Maths में बहुत सारी क्वांटिटीज ऐसी थी जो मैथमेटिशियन लोगों ने डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिख दी, उससे उन क्वांटिटीज को एनालाइज करना आसान हो गया, है ना। एक किताब पढ़ रहा था मैं, उसमें लिखा था अगर डिटर्मिनेंट chapter मैथ्स में नहीं होता तो भी पूरा मैथ्स पढ़ा जा सकता है। डिटर्मिनेंट chapter ने मैथ्स में आकर के चीजों को आसान बनाया है बस, नया कुछ नहीं डेवलप कर दिया। क्रॉस प्रोडक्ट वेक्टर का तब भी निकाल सकते हो अगर आपको डिटर्मिनेंट नहीं पता तो, मगर डिटर्मिनेंट पता है तो खट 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 जल्दी निकाल सकते हो आप। तो डिटर्मिनेंट बेसिकली एक वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है ना, एक वैल्यू होती है डिटर्मिनेंट को रिप्रेजेंट करती है, मतलब एक डिटर्मिनेंट एक वैल्यू है, ठीक है ना। वो वैल्यू निकालनी आनी चाहिए आपको, टू ऑर्डर में अपने को निकालनी आती है A D minus B C, ठीक है। तो कुल मिलाकर के बस मैं ये लिख रहा हूं कि determinant is basically a value, है ना, है ना। Any determinant will represent a value, any determinant Will represent a value. जल्दी जल्दी से देख लीजिए इस बात को, विल रिप्रेजेंट अ वैल्यू, एक वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है, है ना। टू ऑर्डर के डिटर्मिनेंट की अगर मैं बात करूँ तो भाई सिंपल है, ए बी सी डी ये एलिमेंट्स हैं, तो आप डायगोनल के जो एलिमेंट्स हैं इनका मल्टीप्लीकेशन माइनस कर दीजिए ऑफ डायगोनल के एलिमेंट्स का मल्टीप्लीकेशन करके, ठीक है। तो ये हो गई टू ऑर्डर के डिटर्मिनेंट की वैल्यू, ठीक है ना। टू ऑर्डर के डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालना इज वेरी इजी, है ना। थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट की बात कर लेते हैं। अगर अपने को थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालनी है, ध्यान से सुनना बात को, थ्री ऑर्डर का या हाइयर ऑर्डर का भी निकालना है तो भी कोई बात नहीं। ये डेफिनेशन है, मेन डेफिनेशन जो बता रहा हूं, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. ध्यान से सुनना, <clears throat> जब भी एक डिटर्मिनेंट को अपन ओपन करते हैं तो मैथमेटिशियन लोगों ने कहा कि तीन ऑर्डर का डिटर्मिनेंट है, इसको ओपन करने के छह तरीके हैं। आप इसको पहली रो से भी ओपन कर सकते हो, सेकंड रो से भी ओपन कर सकते हो, थर्ड रो से भी ओपन कर सकते हो, फर्स्ट कॉलम से, सेकंड कॉलम से या थर्ड कॉलम से भी ओपन किया जा सकता है। थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट को ओपन करने के छह तरीके होंगे, मगर छह के छह तरीकों का इस्तेमाल कर लीजिए, वैल्यू वही मिलेगी आपको। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? फोर ऑर्डर का डिटर्मिनेंट होगा, उसको ओपन करने के फोर प्लस फोर एट तरीके होंगे, है ना। फाइव ऑर्डर के डिटर्मिनेंट को ओपन करने के फाइव प्लस फाइव टेन तरीके होंगे, और एन ऑर्डर के डिटर्मिनेंट को ओपन करने के N plus N two N तरीके होंगे। तो इसको अगर मान लो फर्स्ट रो से ओपन करना है, फर्स्ट वाली रो से ओपन करना है, तो मैथमेटिशियन लोगों ने कहा कि इसको ऐसा लिखो आप, ए वन वन को मल्टीप्लाई करो इसी के कोफैक्टर से, सी वन वन से, उसमें जोड़ दो आप ए वन टू को मल्टीप्लाई करो सी वन टू से, फिर उसमें जोड़ दो आप ए वन थ्री को मल्टीप्लाई करो सी वन थ्री से। ये जो वैल्यू आएगी ये इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू होगी, और हमने इसको फर्स्ट रो से ओपन कर दिया है। अगर अपन इसको सेकंड रो से ओपन करेंगे तो कितना हो जाएगा, A two one C two one plus A two two C two two plus A two three C two three. Third वाली रो से अगर अपन ओपन करते हैं तो A three one C three one plus A three two C three two plus A three three C three three. ये मैंने रो वाइज ओपन किया है, इसको कॉलम वाइज भी ओपन कर सकते हैं अपन। कॉलम वाइज ओपन करोगे तो देखो क्या हो जाएगा, तो कॉलम वाइज ओपन कर देते हैं अपन। थोड़ी जगह की कमी है, जगह बना लेता हूँ थोड़ी मैं।
तो अगर इसी को अपन कॉलम वाइज ओपन करेंगे तो A one one C one one plus A two one C two one plus A three one C three one लिख देता हूं। A one one C one one A two one C two one plus A three one C three one, है ना। सेकंड वाले से भी कर देते हैं भाई, A one two C one two plus A two two C two two plus A three two C three two. और यही हरकत इसके साथ भी कर सकते हैं अपन, A one three C one three A two three C two three A three three C three three. तो मैं बस ये कहना चाहता हूं कि इसका आंसर, इसका आंसर, इसका आंसर, इसका आंसर, इसका आंसर और इसका आंसर सेम आएगा और वो इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू के बराबर आएगा। समझ में आ रही बात आपको? This is the original definition of the determinant, to get the value of a determinant, to simplify the determinant. समझ में आ रही बात आपको? अगर चार ऑर्डर का डिटर्मिनेंट हो, मान लो अगर चार ऑर्डर का डिटर्मिनेंट हो, हाँ, हमारे सिलेबस में नहीं है मगर फिर भी चलो एक बार लिख लेते हैं, है ना। चार ऑर्डर का डिटर्मिनेंट आ जाए, जैसे यहाँ पे A one one, A one two, A one three, A one four, एक बार लिख लेता हूँ। ऐसा डिटर्मिनेंट को लिखने में थोड़ा मेहनत का काम लगता है, लेकिन किसी ने कहा है कि मैथ्स पढ़ने वाले जो होते हैं वो कैलकुलेशन से और लिखने से घबराते नहीं है, तो अपने को घबराना नहीं है। ये लो, लंबा लंबा लिखना पड़ जाए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये लो, तो इसको आप रो वाइज भी ओपन कर सकते हो और कॉलम वाइज भी ओपन कर सकते हो। मान लो इसको फर्स्ट रो वाइज ओपन करते हैं अपन, तो फर्स्ट रो वाइज ओपन करेंगे तो क्या आंसर आएगा? A one one C one one plus A one two C one two plus A one three C one three plus A one four C one four and so on. यूं करके आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम से इसको ओपन कर सकते हो, ठीक है। समझ में आ रही कि नहीं आ रही? एक और बात यहां पे नोटिस करो आप, है ना, ध्यान अगर दोगे तो, जब मैं इस डिटर्मिनेंट को पहली रो से ओपन कर रहा हूं तो मैं लिख रहा हूं A one one into C one one, है ना, A one one into C one one. Basically C one one क्या है, इन दोनों को डिलीट करके ये वाला डिटर्मिनेंट है, है ना। तो मैं एक बात कह रहा हूं आपको कि थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट जब आप ओपन करते हो तो इसको ओपन करने के दौरान आपको टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट सिंप्लीफाई करना होता है, करना होता कि नहीं करना होता? और इसी प्रकार से जब आप फोर ऑर्डर का डिटर्मिनेंट ओपन करते हो तो जब इसका कोफैक्टर निकालोगे तो आपको थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट सिंप्लीफाई करना पड़ेगा।
और वो आता ही है आपको। फाइव ऑर्डर का डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालना चाहते हो तो आपको फोर ऑर्डर का डिटर्मिनेंट सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। ये एक चेन सी बनती चली जाती है। अरे समझ में आ रही है क्या भाई बात? एक क्वेश्चन मैंने मॉड्यूल में डाला हुआ है, एक फोर ऑर्डर का डिटर्मिनेंट लिखा हुआ है उसमें, और उसकी वैल्यू पूछी है कि कितनी होगी। तो एक डिटर्मिनेंट सॉल्व करके देखना, आपको अच्छा लगेगा। समझ में आ रही है बात आपको? चलो जी, बहुत ही बढ़िया। तो ये हो गया डिटर्मिनेंट को इवेलुएट करने का तरीका। डिटर्मिनेंट के जो एलिमेंट्स हैं वो रियल नंबर्स ही होने जरूरी हैं क्या? कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो सकते हैं, वेक्टर भी हो सकते हैं क्या? डिटर्मिनेंट के जो एलिमेंट्स हैं कॉम्प्लेक्स नंबर रियल नंबर हो सकते हैं मान लो, ठीक है ना। ये लो, ये देखो सारे रियल नंबर से मिलके बन गया है ना। कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो सकते हैं, one plus iota, minus five iota, eight, seven minus iota, nine minus one, zero iota, five iota, complex number भी हो सकते हैं। अब मेरा सवाल ये है कि वेक्टर भी हो सकते हैं क्या? वेक्टर, तो वेक्टर में क्या सीन, मतलब ऐसे चलो लिख दिया मैंने, ये हो गया मान लो I cap plus J cap, एक हो गया के कैप, एक I cap minus K cap, है ना। एक रो तो वेक्टर लिख दी मैंने, दूसरी जो रो मैं लिखने जा रहा हूं, दूसरी और तीसरी, क्या वो भी वेक्टर हो सकती हैं क्या? या सिर्फ एक रो या एक कॉलम ही वेक्टर हो सकती है? अगर मान लो यहां पे वेक्टर लिख दिए मैंने, तो फिर इनका मल्टीप्लीकेशन करना पड़ जाएगा आपको। अरे समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? और वेक्टर का मल्टीप्लीकेशन, नॉर्मल मल्टीप्लीकेशन तो फिर अलाउड नहीं होता है ना, तो इसलिए आपने क्रॉस प्रोडक्ट वाले फॉर्मूले में देखा हो तो I cap, J cap, K cap और अगली दोनों रो रियल नंबर से भरी हुई होती हैं, तो एक रो वेक्टर हो सकती, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जो है, बाकी जो है देखो आप रियल नंबर माने ले लिए, ठीक है। डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स मैट्रिक्स हो सकते हैं क्या? मैट्रिक्स, डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स मैट्रिक्स हो सकते हैं क्या? अरे समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूं? डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स मैट्रिक्स हो सकते हैं क्या भाई? यहाँ पे एक मैट्रिक्स लिख दी मैंने, ये लो मैट्रिक्स, एलिमेंट की जगह पे ही मैट्रिक्स लिख दी एक, ये लो मैट्रिक्स, है ना, ये लो मैट्रिक्स लिख दी एक, है ना, यहाँ पे एक मैट्रिक्स लिख दी, यहाँ पे एक मैट्रिक्स लिख दी। तो एक बात समझनी है, जैसे वेक्टर में मैंने बात करी वैसे ही एक रो या एक कॉलम मैट्रिक्स हो सकती है, क्योंकि बाकी एलिमेंट्स को अगर आप मैट्रिक्स ले लोगे, अगर यहाँ पे भी मैट्रिक्स लिखोगे, फिर ओपन करते हुए दिस इनटू दिस करें कि दिस इनटू दिस करें, वो रो बाय कॉलम वाली चीज होती है ना मैट्रिक्स के अंदर, तो उन सारे लफड़ों का सामना करना पड़ जाएगा आपको। समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूं? तो बाकी अगर रियल नंबर हो एक मिनट के लिए, है ना, मतलब मैट्रिक्स के रूल फॉलो करें, मैट्रिक्स के सारे रूल फॉलो हो रहे हैं तो डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स जहां जहां अलाउड है वहां वहां मैट्रिक्स हो सकते हैं। उसी प्रकार से वेक्टर के रूल फॉलो हो रहे हैं तो जहां जहां अलाउड है डिटर्मिनेंट में वहां वहां वेक्टर को लिखा जा सकता है। अब यहां पे this matrix into this into this minus this into this करके ओपन करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा अपने को? ये वाले मैट्रिक्स का ऑर्डर, ये वाले मैट्रिक्स का ऑर्डर, ये वाले मैट्रिक्स का ऑर्डर सेम ही होना चाहिए, क्योंकि डिफरेंट ऑर्डर रहेगा तो फिर जुड़ पाएंगे क्या फिर वो सारी चीजें? आगे प्रॉब्लम आ जाएगी सिंप्लीफिकेशन में। समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूं आपको? तो डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स ऐसे भी हो सकते हैं, कोई खास बात नहीं है, ये सब वैलिड बातें हैं। अरे समझ में आ रही है क्या भाई? ठीक है, डिटर्मिनेंट को ओपन तो कर ही लेते होगे आप लोग, ओपन तो कर ही लेते हैं अपन, ठीक है, एक डिटर्मिनेंट ओपन कर लेते हैं, चलो कोई बात नहीं। मैं लिख रहा हूं एक डिटर्मिनेंट और मैं सबको बता रहा हूं किस किस रो या किस कॉलम से ओपन करना है, तो उसी रो और उसी कॉलम से अपन ओपन करेंगे, ठीक है ना। इसको ओपन करके दिखा दो आप, जो है फर्स्ट रो, सेकंड रो से ओपन करो, आप थर्ड रो से ओपन करो पीछे, ठीक है, फर्स्ट कॉलम से आप लोग सेकंड कॉलम से करो, आप लोग थर्ड कॉलम से ओपन करो, ठीक है, है ना। जिसको मैंने जो रो या जो कॉलम बोला है उसी से ओपन करें और बताएं कि क्या आंसर आ रहा है। भाई आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम से ओपन कर लो, इसका आंसर जीरो आएगा, ठीक है ना। देखो मैं थर्ड रो से ओपन कर रहा हूं तो फाइव इंटू फाइव इंटू, अच्छा five into this into this minus three हो गया, माइनस दिस इंटू दिस हो गया फोर, और पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव है ना, प्लस फाइव इंटू दिस हो गया, ठीक है। फिर फिर आएगा माइनस वन इंटू, है ना, minus one into this into this is fifteen, minus this into this is zero. ये माइनस वन क्यों लिखा, क्योंकि इसका जब कोफैक्टर निकालेंगे तो माइनस वन की पावर थ्री प्लस टू नहीं आएगा, है ना, तो माइनस आ जाएगा, और ये आगे माइनर लिख ही दिया मैंने, ठीक है, ठीक है। फिर plus five, plus five into this into this is ten और माइनस जीरो, तो minus thirty five minus fifteen plus fifty equal to zero आ गया। किसी भी रो या किसी भी कॉलम से खोलोगे जीरो ही आंसर आएगा, ठीक है। थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट जो होता है उसमें ऐसे भी लिख देते हैं plus minus plus minus plus minus plus minus plus. तो अब आप किसी भी रो या किसी भी कॉलम से ओपन कर लो, है ना। यहां से ओपन करोगे तो देखो यहाँ पे प्लस लिखा, फिर माइनस लिखा, फिर प्लस लिखा, है ना। आप सेकंड वाली रो से करते तो मैं माइनस लिखता ऐसे माइनस, फिर आगे उसका माइनर, फिर प्लस टू, फिर आगे उसका माइनर, फिर माइनस थ्री, आगे उसका माइनर, ऐसे करते हुए, है ना। समझ में आ रही बात आपको? किसी भी रो या किसी भी कॉलम से अपन डिटर्मिनेंट को ओपन कर सकते हैं, ठीक है। सेरस नाम के एक मैथमेटिशियन थे, तो सेरस ने कहा कि एक शॉर्टकट भी होता है थ्री ऑर्डर के डिटर्मिनेंट को ओपन करने का, जिसको रूल ऑफ सेरस भी बोलते हैं, है ना। Rule of Sarrus, rule of Sarrus कुछ भी नहीं है, बस एक शॉर्टकट है, एक शॉर्टकट है। किस चीज का shortcut? To solve the determinants of order three, to solve the determinants of order three. और ऑर्डर थ्री के डिटर्मिनेंट्स ही सबसे ज्यादा तांडव मचाते हैं मैथमेटिक्स में, तो इस वजह से ये रूल थोड़ा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है पढ़ना, ठीक है। तो सेरस भैया ने कहा कि अगर हमारे पास एक डिटर्मिनेंट है, मान लो कुछ ये A B C D E F G H I, और उसने कहा आप इसको सोल्व करना चाहते हैं तो आप एक यूं करके एक टेबल बनाइए, A B C D E F G H I ऐसे लिख के फिर से लिखिए ये ए बी सी और डी ई एफ, है ना। ऐसा लिख के उसने कहा कि आप इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें, प्लस इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें, प्लस इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें, और माइनस इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें, माइनस इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें, माइनस इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दें। व्हाइट वाले जो हैं प्लस के, गुलाबी वाले माइनस के, तो ए ई आई, तो आंसर सीधा लिख सकते हो A E I plus D G, D H C, D H C plus G B F, G B F minus, minus कर दो G E C, G E C minus A H F, A H F minus D B I, D B I. Observation based rule है, आप फर्स्ट रो या फिर किसी भी रो कॉलम से ओपन करोगे तो यही आंसर आना है। तीन टर्म प्लस की, तीन टर्म माइनस की, है ना। ओपन करके देख भी सकते हो आप इसको। सेरस ने कहा कि आप जल्दबाजी में हैं और इसको आप ओपन करना चाहते हैं तो इन दोनों को कॉपी कर लो नीचे और ये मल्टीप्लीकेशन जोड़ के ये मल्टीप्लीकेशन उसमें से माइनस कर देंगे तो डिटर्मिनेंट ही मिल जाएगा। और ऑर्डर थ्री का डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालने के लिए इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है ना। चॉइस दे दी उसने, तो आपका मन करे कहीं पे इस्तेमाल करने का तो भाई कर लेना, नहीं मन करे तो कोई खास बात नहीं है, ठीक है। लिख लो इसको, ठीक है जी। तो अब अपन आगे बढ़ते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स, और उसके बाद फिर सवाल वगैरह सॉल्व कर पाएंगे अपन, ठीक है। So next is properties of determinants. Properties of determinants, determinants की प्रॉपर्टीज जिसपे पूरा chapter टिका हुआ है, है ना। अगर अपने को determinants की प्रॉपर्टीज अच्छे से आती हैं, अपन सवालों को हिला सकते हैं फिर, ठीक है। डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज, सबसे पहली और सबसे बेसिक बात, डिटर्मिनेंट को ओपन करना तो अपने को आ ही गया, ठीक है। सबसे पहली और सबसे बेसिक बात, अगर किसी डिटर्मिनेंट में कोई भी एक रो या एक कॉलम में तीन जीरो बन जाते हैं, तीन जीरो बन जाते हैं तो उस डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो मिलती है, है ना। किसी भी डिटर्मिनेंट के एक रो, कहीं पे भी एक रो में या फिर एक कॉलम में तीन जीरो आ जाएं तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू आती है जीरो, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी, अगर एक डिटर्मिनेंट की दो रो सेम हो जाएं, कोई भी दो रो या दो कॉलम सेम हो जाएं, तो भी डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो आती है। अगर किसी भी डिटर्मिनेंट की दो रो या दो कॉलम सेम हो तो value of determinant will comes out to be zero. और तीसरी बात कर लेते हैं, अगर हम एक डिटर्मिनेंट में कुछ ऐसी हरकत करते हैं, कैसी, कि हम कोई भी दो रोज को या किन्हीं भी दो कॉलम्स को ऐसे करके इंटरचेंज करते हैं तो डिटर्मिनेंट के ऊपर माइनस साइन का फर्क आता है। अगर मैं इनको इंटरचेंज कर दूं, दूसरे वाली रो को पहले वाले पे लिख दूं, पहले वाले को दूसरे वाले पे लिख दूं, तो मान लो इसकी वैल्यू टेन आ रही होगी तो इसकी वैल्यू माइनस टेन आएगी। बराबर करने के लिए माइनस साइन लगा दिया, माइनस टेन और माइनस हो गया टेन, टेन इक्वल टू टेन। समझ में आ रही है बात आपको? ठीक है, फिर से रिपीट कर दूं, ये हरकत आप कोई भी दो कॉलम या कोई भी दो रो के साथ कर सकते हो। एक इंटरचेंज कर दिया, माइनस का फर्क आ गया, फिर से इंटरचेंज करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सेम डिटर्मिनेंट आ जाएगा जी, सीधी सी बात है। ठीक है, अगर, अगर मेरे को एक डिटर्मिनेंट गिवन है और कोई कहे इस डिटर्मिनेंट को किसी वैल्यू के से मल्टीप्लाई कर दो, भाई डिटर्मिनेंट भी तो एक कोई नंबर ही होता है, एक नंबर को दूसरे नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते अपन, है ना। तो अगर इस नंबर से मल्टीप्लाई करने के लिए बोले तो मैं ये हरकत कर सकता हूं कि इस के को, इस के को मैं किसी भी रो में मल्टीप्लाई कर सकता हूं या किसी भी कॉलम में मल्टीप्लाई कर सकता हूं। फॉर एग्जांपल इस के को आपने पहली रो में मल्टीप्लाई कर दिया तो के ए के बी के सी हो गया, D E F G H I. मैं फिर से रिपीट कर दूं कि ये वाली value will be equal to this value into K. आप ये हरकत यहां पे भी कर सकते थे, अगर यहां पे के नहीं लिखना चाहते, आप यहां पे के लिखना चाहते तो भी ठीक था। आप ये हरकत किसी कॉलम के साथ भी कर सकते हो, आप ये वाली हरकत जो है आप ये लोग कॉलम के साथ भी कर सकते हो। कहने का मतलब ये है कि आप इस के को किसी भी रो या किसी भी कॉलम में मल्टीप्लाई कर सकते हो। ये बड़ी एलिमेंट्री प्रॉपर्टीज मैंने लिखी हैं, इसके बाद और लिखता हूं, नोट कर लो, ठीक है ना। If any two rows और columns of a determinant of a determinant are identical, then its value will be zero, then its value will be zero, then its value will be zero. किसी भी डिटर्मिनेंट की दो रो या दो कॉलम सेम होंगी तो वैल्यू जीरो होगी भाई। इंटरचेंज करोगे दो रोज या दो कॉलम्स को, माइनस का फर्क आ जाएगा। डन। सो नेक्स्ट प्रॉपर्टीज देखिए, एक डिटर्मिनेंट मैंने लिख दिया यहाँ पे A B C D E F G H I, है ना, और इसको डिटर्मिनेंट डी का नाम दे दिया। एक डिटर्मिनेंट का ट्रांसपोज बना दिया जाए। ट्रांसपोज कैसे बनता है? इस रो को इस डिटर्मिनेंट का कॉलम बना दो, पहली रो को पहला कॉलम बना दो, सेकंड वाली रो को सेकंड वाला कॉलम बना दो, थर्ड वाली रो को थर्ड वाला कॉलम बना दो। कहने का मतलब ये हुआ, एक डिटर्मिनेंट की रोज जो है वो दूसरे डिटर्मिनेंट का कॉलम बन गई। ऐसा करने पे ये जो नया डिटर्मिनेंट आया है इसको बोलेंगे डी ट्रांसपोज। क्या बोलेंगे? D transpose, transpose of D, transpose of D. D transpose ऐसे भी लिख सकते हो, डी ट्रांसपोज यूँ डी के ऊपर डैश भी लगा देते हैं, ठीक है ना। कुछ लोग डी के ऊपर बार भी लगा देते हैं भाई, अब लगा देते हैं तो लगा देते हैं भाई, डी के ऊपर ऐसे बार भी लगा देते हैं। नॉर्मली ये वाले दोनों सिंबल्स ज्यादा पॉपुलर हैं, इन सिंबल्स की चर्चा मैट्रिक्स में करेंगे, ठीक है। एज ऑफ now अपन इन सिंबल्स पे फोकस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मुद्दे की बात ये नहीं है कि डी से डी ट्रांसपोज कैसे बनाएँ, मुद्दे की बात ये है कि डी की जो वैल्यू होती है और डी ट्रांसपोज की जो वैल्यू होती है वो बराबर होती है। ये इंपॉर्टेंट बात है। जो वैल्यू एक डिटर्मिनेंट की होती है वही उसके ट्रांसपोज की भी होती है। Value of D and D transpose are equal, ये कहना चाहते हैं अपन, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट। <clears throat> देखो जरा, अगर कोई डिटर्मिनेंट पॉलिनोमियल से भरा हुआ है, मतलब डिटर्मिनेंट के जो एलिमेंट्स हैं, देखो यहाँ पे पॉलिनोमियल फंक्शंस है ना, जैसे मान लो ये देखो आप, है ना, x की पावर फोर प्लस एक्स लिख दिया, x square plus one लिख दिया, ये लो x लिख दिया, टू लिख दिया, थ्री लिख दिया, है ना, टू एक्स प्लस फाइव लिख दिया। आप ये देखिए, notice that this determinant is a polynomial function, है ना। If the elements of a determinant are polynomial then determinant itself will also be a polynomial, क्योंकि इसको ओपन करोगे तो क्या आएगा, this into this into this minus this into this, फिर वो मल्टीप्लाई होकर के फिर पूरा सिंप्लीफाई होकर के पॉलिनोमियल ही तो आएगा। अगर एक डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स पॉलिनोमियल हैं तो डिटर्मिनेंट फाइनल जो आएगा वो पॉलिनोमियल होगा। एक डिटर्मिनेंट के एलिमेंट्स अगर ट्रिग्नोमेट्री से भरे हुए हैं तो डिटर्मिनेंट का जो फाइनल आंसर आएगा वो भी ट्रिग्नोमेट्री से भरा हुआ होगा, सीधी सी बात है। अरे समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो ये डिटर्मिनेंट है पॉलिनोमियल फंक्शन, ठीक है ना। यहाँ पे नोट करो, ये हो गया हमारा, ये हो गया हमारा पॉलिनोमियल, ठीक है। तो पॉलिनोमियल फंक्शन जो होते हैं, है ना, उनमें अपन ये बोल सकते हैं कि at x equal to a, at x equal to a, इस डिटर्मिनेंट का नाम डेल्टा रख देता हूं, at x equal to a if delta will be equal to zero. मान लो x equal to a के ऊपर डेल्टा की वैल्यू जीरो मिल रही है, तो we can say that x minus a will be the factor of delta. X minus a जो होगा वो डेल्टा का फैक्टर होगा। और ये बात सिर्फ तभी वैलिड है अगर डिटर्मिनेंट मेरा पॉलिनोमियल फंक्शन है तो, है ना। भाई मान लो एक डिटर्मिनेंट ट्रिग्नोमेट्री से भरा हुआ है, ये लो जैसे ट्रिग्नोमेट्री से भरा हुआ है, यहाँ पे साइन एक्स है, यहाँ पे साइन टू एक्स है, यहाँ पे साइन थ्री एक्स है, यहाँ पे कोस एक्स का स्क्वायर है, यहाँ पे कोस एक्स प्लस वन है, यहाँ पे टेन एक्स है, यहाँ पे साइन एक्स प्लस नाइन है, यहाँ पे आपका सीकेंट एक्स माइनस थ्री है, यहाँ पे मान लो कोसिकेंट एक्स है। आप अगर नोटिस करेंगे तो x इक्वल टू पाई पे ये डिटर्मिनेंट जीरो हो रहा है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? x equal to पाई पे, क्योंकि x equal to पाई पे ये वाली वैल्यू जीरो, ये वाली वैल्यू जीरो, ये वाली वैल्यू जीरो हो रही है, तो डिटर्मिनेंट अपना जीरो हो रहा है। x equal to पाई पे जीरो हो रहा है, मगर इसका कतई ये मतलब नहीं है कि x minus pi इसका एक फैक्टर होगा। x minus pi इसका फैक्टर नहीं होने वाला, ठीक है ना। तो x equal to a पे डिटर्मिनेंट जीरो आ रहा है तो x minus ए डिटर्मिनेंट का फैक्टर होगा, तभी ये बात सच है अगर डिटर्मिनेंट पॉलिनोमियल लिखा है तो। ये बात समझनी है अपने को, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट भरा हुआ है ट्रिग्नोमेट्री से तो ये बात को अपन नहीं मानेंगे फिर, ठीक है ना। At x equal to a if delta is equal to zero then x minus a will be the factor of the determinant, will be the factor of the determinant, of the determinant delta. ठीक है जी, सीधी सी बात है, है ना। और नो, अ, देखते हैं, है ना, नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं अपन, ठीक है। देखो जी, एक डिटर्मिनेंट लिख रहा हूं मैं, है ना, यहां पे लिख रहा हूं मैं A one plus A two, है ना, B one plus B two, और आगे लिख दिया मैंने C one plus C two, ऐसा करके, ठीक है। और फिर है D E F G H I, ध्यान से देखना, ठीक है। इस डिटर्मिनेंट को आप लिख सकते हो as a sum of two determinants, as a sum of two determinants. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, एक डिटर्मिनेंट को जब हम दो डिटर्मिनेंट के सम में स्प्लिट करते हैं तो किन्हीं भी दो रो या किन्हीं भी दो कॉलम को एज it is रखना पड़ता है। यहां पे इन दो रोज को बिल्कुल फिक्स रखते हुए, है ना, इन दो रोज को, इन दो रोज को बिल्कुल फिक्स रखते हुए ये वाली रो को स्प्लिट कर सकते हो आप। A one A two, sorry not A two, B one है ना, A one B one C one, यहाँ पे A two B two C two, देखो ऐसा लिख सकते हो आप। समझ में आ रही कि नहीं आ रही? यहाँ पे देखिए दो रो को सेम रखते हुए पहले वाली रो को यहाँ पे स्प्लिट कर दिया। A one plus A two तो यहाँ ए वन यहाँ ए टू आ गया, B one plus B two तो यहाँ बी वन यहाँ बी टू आ गया, सी वन प्लस सी टू तो यहाँ पे सी वन और यहाँ पे सी टू आ गया। समझ आ रही बात? मुझे बताओ क्या ऐसी स्प्लिटिंग की जा सकती थी क्या कि ए टू यहाँ की बजाय यहाँ पे आ जाता, ये लो, ये वाली स्प्लिटिंग ठीक है ऐसे? क्या ये डिटर्मिनेंट दिस प्लस दिस के इक्वल होगा? ये स्प्लिटिंग भी बिल्कुल ठीक है। आप देख लो दिस प्लस दिस इसके बराबर होना चाहिए, दिस प्लस दिस इसके बराबर होना चाहिए, दिस प्लस दिस इसके बराबर होना चाहिए, ठीक है। ऐसा भी लिख सकते हैं, ये लो C one plus lambda C two minus, ये वाली स्प्लिटिंग ठीक है क्या? ये भी बिल्कुल ठीक है। अरे ठीक है, मैं ये कहना चाहता हूं कि एक डिटर्मिनेंट को दो के सम में स्प्लिट करने के करोड़ों तरीके हैं। अपने को क्वेश्चन में उस तरीके में इंटरेस्ट होगा जिससे हमारा क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात अपने को, अच्छा ये बड़ा सिंपल सा स्प्लिटिंग होता है, बड़ी अच्छी लुक वाला होता है, तो इसलिए आप देखोगे ना किताबों में ये लिखा हुआ मिलेगा आपको ऐसा करके, है ना, लुक इसकी अच्छी है। समझ में आ रही बात आपको? तो कहने का मतलब any determinant can be written as a sum of two determinants by keeping any two rows और any two columns as they are, as it is. समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? तो ये बात अपने को समझ में आनी चाहिए, ठीक है। Next number eight, very famous property, very important property, highly important property, जिसपे पूरा डिटर्मिनेंट ही टिका हुआ है। <clears throat> आपको ये बताया जा चुका है कि ये रो नंबर वन है, रो नंबर टू है, रो नंबर थ्री है, column one, column two, column three. तो इनके जो स्टैंडर्ड नोटेशन है रो नंबर वन के, इसको आप आई नंबर वन भी बोल सकते हो या इसको आप आर वन बोल सकते हो, है ना, इसको आप are to बोल सकते हो, इसको आप आर थ्री बोल सकते हो, है ना, इसको आप कॉलम वन बोल सकते हो, ये सी टू है और ये सी थ्री है। पहले तो आप ये बात समझ लीजिए कि R one, R two, R three, C one, C two, C three ये स्टैंडर्ड सिंबल हैं, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट में सीन क्या है, कितनी इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी बताइए आप। अगर मैं इस वाली रो को उठा के इसमें जोड़ दूं या माइनस कर दूं, डिटर्मिनेंट की वैल्यू को कोई फर्क नहीं पड़ता। समझ में आ रही बात आपको? या कोई कॉलम को उठा के दूसरे कॉलम में जोड़ दो, बार बार जोड़ दो या जोड़ दो घटा दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा डिटर्मिनेंट की वैल्यू को। आप इस कॉलम में इसको पांच बारी जोड़ दो, फिर इसको दस बारी जोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला डिटर्मिनेंट की वैल्यू को। समझ में आ रही बात आपको? तो कहने का मतलब हम यूं लिखते हैं कि आर वन जो है ना, आर वन, आर वन जो आर वन आपकी लिखी हुई है, अगर आप आर वन को R one plus R two बनाना चाहें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बना सकते हो। मतलब जो मेरी आर वन है उसमें अगर आप are to जोड़ के, आर वन में are to जोड़ के नई आर वन बनाना चाहते हो, आप बना सकते हो। डिटर्मिनेंट की वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। आप टू are to करना चाहते हो, मतलब are to को आर वन में एक बार जोड़ के फिर दूसरी बार जोड़ना चाहते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसमें आर थ्री जोड़ना चाहते हो, आर थ्री को तीन बारी जोड़ना चाहते हो, पचास बारी जोड़ना चाहते हो, नो प्रॉब्लम। समझ में आ रही कि नहीं आ रही? यही काम मान लो मेरा मन कर रहा है कॉलम टू के अंदर, कॉलम टू के अंदर मैं कॉलम नंबर तीन को भी जोड़ दूं और पांच बारी कॉलम नंबर वन को जोड़ दूं, जोड़ लो आप, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है ना। किसी भी रो या किसी भी कॉलम में दूसरे वाली रोज और कॉलम में दूसरे वाले कॉलम्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इसको रीड ऐसे करते हैं, आर वन गोज टू, है ना, ये वाला निशान को बोलते हैं goes to, R one goes to R one plus two R two plus three, three R three. R one goes to का मतलब है आर वन जो है अब बन चुकी है आपकी R one plus two R two plus three R three, है ना। R one is now R one plus two R two plus three R three, है ना। R one goes to R one plus two R two plus three R three, ऐसा इसको बोलते हैं, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अपन ऐसा कुछ हरकत कर सकते हैं कि R one goes to R one plus lambda R two, ऐसा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। मान लो R one plus lambda R two आप करते हो, ये कर दिया, है ना, ऐसा कुछ कर दिया, है ना। सेम हरकत किसी भी रो किसी भी कॉलम के साथ की जा सकती है। Value of determinant will remain unchanged, जो इसका आंसर आया था वही आंसर इसका भी आएगा, ठीक है। एक छोटी सी बात और देख लो आप, डिटर्मिनेंट्स का डिफरेंशिएशन भी कर सकते हो आप इजीली, है ना। अगर मान लो एक डिटर्मिनेंट है, एक डिटर्मिनेंट है जिसके एलिमेंट्स जो है x का फंक्शन है, है ना। मान लो ये है F one x, F two x, F three x, है ना। यहाँ पे है G one x, G two x, G three x, है ना। यहाँ पे है H one x, H two x, H three x, है ना। मान लो ये है आपका कैपिटल एफ एक्स फंक्शन। अगर ये गिवन है, आपसे कोई पूछे कैपिटल एफ डैश एक्स बताओ, आप डिफरेंशिएशन बताओ इसका, तो पहले वाली रो का डिफरेंशिएशन कर दिया F one dash, F two dash, F three dash, बाकी दोनों रोज जो हैं वो रख दी कांस्टेंट, है ना, जैसी हैं वैसी ही, ठीक है। प्लस फिर दूसरे वाली रो का डिफरेंशिएशन कर दो, ये लो, दूसरे वाली रो का डिफरेंशिएशन कर दो, पहले वाली रो और तीसरे वाली रो, थर्ड वाली रो, इसको आप ऐसा ही रहने दो, ठीक है। थर्ड वाली का डिफरेंशिएशन कर दो जी, और पहले वाली और दूसरे वाली को रखो सेम, ठीक है। तो ये डिफरेंशिएशन हो गया। यहाँ पे मैंने डिफरेंशिएशन किया है row wise, row wise differentiation किया है, कॉलम वाइज डिफरेंशिएशन भी किया जा सकता है। कॉलम वाइज डिफरेंशिएशन करना होता, पहले कॉलम का डिफरेंशिएशन, बाकी दोनों कांस्टेंट, प्लस दूसरे कॉलम का डिफरेंशिएशन, फर्स्ट और थर्ड वाला column constant, plus third column का डिफरेंशिएशन, फर्स्ट और सेकंड कॉलम कांस्टेंट। समझ में आ रही है बात, ठीक है, है ना। Differentiation can be done row wise as well as column wise, है ना। Differentiation can be done row wise as well as column wise, row wise column wise, जैसे आपका मन करे आप डिफरेंशिएशन कर सकते हो, ठीक है। एक सवाल उठता है, क्या इसका इंटीग्रेशन भी कर सकते हैं क्या? इंटीग्रेशन chapter जब पढ़ेंगे अपन तो इंटीग्रेशन की चर्चा भी कर लेंगे सवालों के माध्यम से, ठीक है। और भी कई प्रकार के सवाल उत्पन्न होते हैं कि एक डिटर्मिनेंट का सिग्मा वगैरह कुछ लगा दें तो वो सिग्मा हर रो में ट्रांसफर होगा, हर कॉलम में ट्रांसफर होगा, क्या सीन होगा, ऐसी विचारधाराएं भी उत्पन्न होती हैं माइंड में। तो क्वेश्चंस के माध्यम से हम सारी बातों को सीखेंगे, ठीक है ना। इंटीग्रेशन में इंटीग्रेशन भी करेंगे डिटर्मिनेंट्स का, है ना, प्रॉपर्टी लगा के करें या इसको ओपन करके करें, आपको सिखाया जाएगा, ठीक है। और सवालों में तो काफी सारे कॉन्सेप्ट हमको सीखने हैं ही। इन सारी प्रॉपर्टीज को आप नोट कर लीजिए, ये सारी फंडामेंटल प्रॉपर्टीज आपको बता दी है मैंने, ठीक है जी। प्रॉपर्टीज एकदम बाय हार्ट याद होनी चाहिए, अगर प्रॉपर्टी याद नहीं है तो भाई फिर डिटर्मिनेंट chapter पढ़ना तो मतलब मूर्खता है बिना प्रॉपर्टीज के। तो फिर आगे तो प्रॉपर्टीज जो है बिल्कुल एकदम ब्लड है डिटर्मिनेंट chapter का, तो प्रॉपर्टीज एकदम बाय हार्ट आप लोग याद कर लें।